हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ matar paneer ki sabzi। और साथ में ले लिया है मैंने प्याज, दो टमाटर, एक हरी मिर्ची और एक आलू, क्योंकि मैं आलू डाल के बनाऊँगी आज नए तरीक़ा से। और ये पनीर मैंने घर पे ही दूध से बनाया है और साथ में मैंने रख दिया है गर्म पानी करने के लिए थोड़ा सा, क्योंकि इसको पनीर को मैं अच्छे से सेकने के बाद इस पानी में भूनने के बाद डाल दूँगी, क्योंकि जब तक मेरा पनीर अच्छे से पानी में डला रहेगा तब तक मैं अपनी और भी मसाले तैयार कर लूँगी। इसलिए मैं पहले पनीर को अच्छे से सेक के रख देती हूँ एक साइड पानी में डाल के, क्योंकि पनीर को पहले आप पानी में डाल के रख दोगे ना दस बीस मिनट के लिए, तब तक आप अपने मसाले तैयार कर सकते हो। साथ में देख लीजिए, ये मैंने पनीर अच्छे से सेक के रख दिया है और देखिए कितना सॉफ्ट बन के तैयार हुआ। ये घर का पनीर है, मार्केट का नहीं है। और साथ में मैंने थोड़ा पानी कर लिया था, गुनगुना ही किया है, ज़्यादा आपको नहीं करना क्योंकि अभी सर्दी, अगर सर्दी ना होती तो आप भी बिना गर्म पानी गुनगुने करे ही ऐसे ही डाल देते। अभी गर्मियों में ये सर्दी का सीज़न है ना, तो थोड़ा पानी ज़्यादा ठंडा हो जाता है, इसलिए मुझे थोड़ा सा गर्म करना पड़ा। और साथ में मैंने आलू को भी भून लिया है। ये मैंने एक आलू डाला है क्योंकि आलू मेरे, मेरा बच्चा क्या है पनीर की नहीं खाता, आलू डाल दो तो साथ में खा लेता है। तो मैं आज आलू और पनीर दोनों को मिक्स करके अच्छे से बना रही हूँ। matar paneer समझ लो या आलू और पनीर दोनों। और ये आलू को भी मैंने अच्छे से भून लिया है छोटे छोटे टुकड़ों में करके। आलू को भी मैं निकाल के एक साइड रख दूँगी। आलू को हमें पानी में नहीं डालना, आलू तो वैसे ही अपने बन के रेडी हो जाती है। और ये मैंने ले लिया है लाल मिर्ची सूखी, हल्दी और धनिया पाउडर। साथ में मैंने टमाटर की प्यूरी, नमक और प्याज को मैंने अच्छे से काट लिया है और हरी मिर्च को मैंने ये नहीं पीसा है। अगर आप चाहो तो प्या, प्याज को भी पीस सकते हो, लेकिन मैंने पीसा नहीं है, ऐसे ही बारीक काट लिया है। साथ में तेल मेरा गर्म हो चुका है तो मैंने डाल दिया है जीरा। जीरा गर्म होने के बाद अच्छे से चटक गया है जीरा, तो साथ में डाल दिया मैंने प्याज। प्याज को भी हम अच्छे से भून लेंगे, क्योंकि ये खड़ी प्याज है ना, ज़्यादा मैंने काट वैसे पीस लेते तो, पर ऐसे आप एक बार ट्राई ज़रूर करना, इससे भी अच्छा पनीर बनके रेडी होता है। और मेरे घर पे क्या है, ज़्यादा मसाले वाली सब्ज़ी नहीं खपती, इसलिए मैं प्याज ऐसे ही ज़्यादा करके काट के डालती हूँ। इससे क्या है, अच्छा टेस्ट भी आता है और ज़्यादा मसाले मसाले का भी पता नहीं पड़ता। और देखिए ये सब कुछ मैंने डाल दिया है और साथ में मसाले भी डाल दिए सूखे। अब मैं ये डाल दूँगी टमाटर की प्योरी।
और इनको मैं अच्छे से भून के तैयार कर लूँगी। देखिए कितने अच्छे से कलर आया है और इसमें कोई कह सकता है कि प्याज को मैंने काट के डाला है। अगर आप काट के भी डालो तो भी और मिक्सी में पीस के भी डालो, बस आपका टेस्ट खाने में अच्छा आना चाहिए कि पनीर किस स्टाइल में बने, बनाने का तरीका होना चाहिए। और साथ में मैंने डाल दिए मटर और आलू मसाले के साथ ही। अभी मैंने और कुछ नहीं डाला क्योंकि अभी हमारा पनीर पानी में ही डला है। और इसी के साथ मैंने आलू और मटर को भी अच्छे से भून के तैयार कर लूँगी। उसके बाद मैं डाल दूँगी इसमें थोड़ा सा पानी। ये देखिए हमारे मसाले ने तेल छोड़ दिया है, तो अब मैं इसमें डाल दूँगी पानी। पानी आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो, आपको ज़्यादा पानी चाहिए या कम चाहिए, लेकिन मैं तो अपन थोड़ा सा ही बना रही हूँ तो मैंने थोड़ा ही पानी डाल दिया और साथ में डाल दिया है नमक। और नमक डालने के बाद अब मैं डाल दूँगी गरम मसाला। और गरम मसाले के बाद अब इसमें पानी में अच्छे से, सॉरी, पनीर में अच्छे से उबाल आ जाएगा। उबाल आने के बाद मैं देखो पनीर को इस तरह से आपको मसल मसल के डालना है और ज़्यादा ताकत नहीं लगानी है, बस नॉर्मल तरीके से आप थोड़ा सा इसको आराम से करोगे ना तो थोड़े आराम से हो जाएगा, नहीं तो आप ज़्यादा करोगे ना उसको तो वो बेकार हो जाएगा। और साथ में देखिए मेरे पनीर अच्छे से खदक रहा है, पानी अच्छे से उबल रहा है, तो मैंने डाल दिया है इसमें पनीर। अब पनीर मेरा अच्छे से उबल के तैयार हो जाएगा। देखो कितनी अच्छे से उबल रहा है। और ये देखिए आप इस तरह से बनाकर देखिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिए और कमेंट में बताइए। और देखिए ये मेरा पनीर बन के तैयार हो गया। ओके।